हेलो फ्रेंड्स, कचौड़ी एक ऐसी चीज़ है जो बहुत समय से हमारे नाश्ते का हिस्सा रही है। पहले समय में जब बहुत तरह के नाश्ता नहीं थे और घर में बहुत सारे काम थे तो लोग तरह तरह की डिशेस भी नहीं बना पाते थे, तो कोई भी मेहमान आया फटाफट से मार्केट से कचौड़ी लाई और सर्व की। तो फ्रेंड्स, लेकिन khasta kachori बनाना हर कोई चाहता है, लेकिन ये वैसी बनती नहीं है जैसी बनाना चाहते हैं और या फिर मार्केट में मिलती है। तो आज वो ही रेसिपी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ जैसी khasta kachori हलवाई बनाते हैं और जो शादियों में बनती है। फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। बढ़ते हैं रेसिपी की तरफ। सबसे पहले मैंने तीन कप मैदा ली है। आप तीन कप मैदा ले लें, जितनी भी आपको कचौड़ी क्वांटिटी में बनानी है कितनी भी आप ले सकते हैं। और मैंने इसमें तीन कप मैदा में मैंने डाला है आधा कप ऑयल। इसमें मैंने रिफाइंड ऑयल यूज़ किया है। आप मस्टर्ड ऑयल भी यूज कर सकते हैं, पर उसको गर्म करके और ठंडा करके आप यूज़ करें। और थोड़ा सा चुटकी भर मैंने इसमें नमक डाला है, बहुत ज़्यादा नमक मैंने आप इसमें नहीं डाला है। फ्रेंड्स, सबसे पहले जो ऑयल हमने डाला है और मैदा है उसको अच्छे से आप मसल मसल कर एक साथ कर लें और फिर हम पानी के साथ उसका डो तैयार करेंगे। फ्रेंड्स, मार्केट जैसी khasta kachori बनाने के लिए हमें इस डो को बहुत ही नरम तैयार करना है, बहुत टाइट डो हम तैयार नहीं करेंगे। ये देखिए मेरा डो रेडी हो गया है और इसको मैं 10 मिनट के लिए, आधा घंटे के लिए भी आप रख सकते हैं, इसको रख दूँगी, ढक कर रख दूँगी। अब मैं इसकी फिलिंग तैयार कर रही हूँ। मैंने एक कटोरी मूंग की दाल ली है जिसको मैंने आधा घंटा भिगो दिया था, सिर्फ आधा घंटा मैंने भिगोया था और मैंने इसको दरदरा मिक्सी में पीस लिया है। फ्रेंड्स, आप यदि मूंग की दाल को ड्राई भी भर सकते हैं, फिलिंग कर सकते हैं, पर इस कच्ची दाल को, इस भिगोई हुई दाल को जब हम सेकने के बाद फिल करते हैं तो इसका टेस्ट अलग ही आता है। मैंने एक कढ़ाई ली है, उसमें मैंने वन टेबल स्पून ऑयल डाल दिया है। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है और उसमें मैंने जीरा डाल दिया है और जो पेस्ट हमने तैयार किया था उसको मैंने डाल दिया है। अब इसमें एक चम्मच हल्दी, दो चम्मच मैंने लाल मिर्च पाउडर डाला है, दो चम्मच मैंने इसमें सौंफ डाली है और दो ही चम्मच मैंने इसमें धनिया पाउडर डाला है। और फ्रेंड्स, इसमें मैं एक चम्मच गरम मसाला ऐड कर रही हूँ और इसमें नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार डालें। मैंने इसमें वन स्पून नमक डाला है, आप थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हैं। और इसको आप अच्छे से अब मिक्स कर लेंगे। गैस आपकी बिल्कुल सिम है, आप ध्यान रखें, फ्लेम को आप बिल्कुल कम कर दें और इसको लगातार आप चलाते रहें थोड़ी देर। आपको लग रहा होगा इसमें तो बहुत मेहनत है, लेकिन इसका जो टेस्ट आता है वो जो ड्राई मूंग की दाल की हम बनाते हैं उसमें इतना अच्छा टेस्ट नहीं आता है।
और आप इसमें बेसन भी ऐड कर सकते हैं, मैंने इसमें बेसन नहीं डाला है, सिर्फ मूंग की दाल की मैंने इसको बनाया है। और बहुत अच्छे से इसको आप चला चला कर इसका पूरा पानी हम सुखा देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने चलाते हुए कम से कम आधा घंटा मुझे हो चुका है और ये मेरा देखिए पूरा पानी लगभग सूख चुका है और ये बहुत अच्छे से इसकी सिकाई भी हो चुकी है। सिकाई में आप कंजूसी ना करें, क्योंकि आप थोड़ा भी कच्चा छोड़ देंगे तो फिर ये आपकी स्टोर करने लायक नहीं बचेगी। मैं इसमें थोड़ा सा पानी इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि ये हमारा बहुत ही ड्राई ड्राई सा पेस्ट इस तरह से फिलिंग तैयार हुई है, तो इसको थोड़ा सा हम इसमें पानी डाल देंगे और उसकी आप टेंशन मत कीजिए, पानी से आपकी ख़राब नहीं होगी, क्योंकि वो पानी जब हम इसको कचौड़ियों को फ्राई करेंगे तो वो पानी सूख जाएगा। तो फ्रेंड्स ये देखिए अब हमारा डो भी तैयार हो चुका है और बहुत ही नरम डो हमारा बना है। इसकी कचौड़ियाँ इतनी खस्ता बनती हैं, बिल्कुल हलवाई जैसी कचौड़ियाँ एकदम बनती हैं, जो शादियों में भी आप खाते हैं। कई बार तो उससे भी अच्छी, कई बार हलवाई से भी नहीं हो पाती, शादियों में जो बनाते हैं नहीं हो पाती अच्छे से, लेकिन ये कचौड़ी आप ऑल टाइम बिल्कुल एकदम perfect kachori की माप है। ये फिलिंग भी मेरी रेडी हो चुकी है। अब हम इसकी लोइयाँ तैयार करेंगे। छोटा सा टुकड़ा आप लें जिस साइज़ की आपको कचौड़ी बनानी है। यदि आप बड़ी बनाना चाहते हैं तो बड़ा टुकड़ा लें और छोटी मिनी कचौड़ी आप बनाना चाहते हैं तो आप छोटा सा टुकड़ा लें, जिससे कि बच्चे जब खाते हैं तो वो साबुत कचौड़ी नहीं खा पाते हैं। यदि आप बड़ी बनाएंगे तो, और छोटी कचौड़ी बनाएंगे तो वो खा लेंगे। अब मैंने क्या किया है, मैदा लिया है थोड़ी सी एक चम्मच, और उसमें एक चम्मच पानी डालकर मैं इस कचौड़ी के चारों तरफ मैंने लगाया है, फिर इसको मैंने पैक किया है। इससे क्या होगा फ्रेंड्स, आपकी कचौड़ी तलते समय बिल्कुल भी नहीं फटेगी, आप बेफिक्र होकर तल सकते हैं। कई बार कोई कचौड़ी तो फट जाती है, कोई नहीं फटती। तो जब इसके चारों तरफ आप मैदा लगाएंगे तो ये कचौड़ी आपकी बिल्कुल भी नहीं खुलेगी और इसके अंदर ऑयल भी नहीं भरेगा। तो इस तरह से मैंने सारी कचौड़ियाँ रेडी कर ली हैं। एक एक करके आप कचौरियाँ रेडी कर लें और साइड में आप ऑयल को गर्म करने रख दें, मस्टर्ड ऑयल या रिफाइंड ऑयल जो भी आप यूज़ करना चाहते हैं। जब आपका ऑयल 75% गर्म हो जाए, इसका मतलब बहुत ज़्यादा गर्म नहीं, तब आप अपनी कचौड़ियाँ उसमें डाल देंगे। ये देखिए अब मैंने ये कचौड़ियाँ डाल दी हैं और देखिए कितनी अच्छी ये फूली है। गैस को आपने बिल्कुल सिम कर रखा है अभी, क्योंकि कम गैस पे आप जितना अच्छे से सेकेंगे इनको उतना ही अच्छा क्रिस्पीपन, खस्ता ये आपकी कचौरी बनने वाली है। फ्रेंड्स ये मैंने दो तरह की छोटी और बड़ी दोनों साइज़ की कचौरियाँ बनाई हैं। तो देखिए कितने अच्छे से ये फूली है। फ्रेंड्स आप ये हमेशा ध्यान रखें तेल बहुत ज़्यादा गर्म ना हो, नहीं तो कचौड़ी में जो बब्बल्स होते हैं वो अच्छे नहीं लगते। और ये मैंने कचौरियाँ सारी रेडी कर ली हैं। इनको आप पंद्रह दिन तक स्टोर कर सकते हैं। आलू की सब्जी के साथ खाइए, धनिए की चटनी के साथ खाइए और ऐसे ही चाय के साथ खाइए, बहुत ही अच्छी लगती है।
फ्रेंड्स, आप किस तरह से अब तक कचौरी बनाते आए हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और मेरी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। और आज की मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताएं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें। Thank you.